राम राम संगवारी हो, मैं ऋषि साहू Udaan IAS ADMINISTRATIVE ACADEMY के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूं। हम लोग देख रहे थे छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के द्वारा विगत छह परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों की एक श्रृंखला, जिसमें हम पिछले वीडियो में बात किए थे छत्तीसगढ़ के परिचय, कहने का मतलब मोर छत्तीसगढ़ और भौतिक भूगोल से पूछे गए प्रश्नों को। इस वीडियो में हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ के मानव भूगोल और छत्तीसगढ़ के आर्थिक भूगोल से पूछे गए प्रश्नों की। मानव भूगोल मतलब हम यहाँ पर देखेंगे जनगणना 2011 के आंकड़ों से पूछे गए प्रश्न, और आर्थिक भूगोल में हम देखेंगे ऊर्जा संसाधन से, खनिज संसाधन से, उद्योग से, कृषि एवं सिंचाई से, वहीं परिवहन, ये चैप्टर्स आते हैं किसमें, आर्थिक भूगोल में। तो यहाँ से पूछे गए प्रश्नों। सर्वप्रथम मैं बात कर रहा हूँ मानव भूगोल की, जिसमें हम देखने वाले हैं सहायक भूजलविद, भू रसायनविद और भू आपके भौतिकविद 2020 परीक्षा में मानव भूगोल से कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। प्रश्न पूछा गया इसमें, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारतीय संघ में छत्तीसगढ़ राज्य का सकल लिंग अनुपात में क्या क्रम है। जब हम पढ़ते हैं जनगणना तो हम पढ़ते हैं छत्तीसगढ़ को कि भारत संघ का लिंगानुपात के मामले में छत्तीसगढ़ का लिंगानुपात कितना है, 991। और इस 991 के आधार पर हम भारत देश का पांचवें क्रम का राज्य है। टॉप में है वो है केरल, एक हजार चौरासी। लिंगानुपात का मतलब क्या होता है, तो लिंगानुपात का मतलब होता है मेल और फीमेल का रेशियो। जहां पर मेल फिक्स है मतलब 1000 पुरुषों में महिलाओं के अनुपात को लिंगानुपात बोलते हैं। केरल की मैं बात करूं तो वहां 1000 पुरुषों में एक हजार चौरासी महिलाएं हैं, लिंगानुपात सबसे अधिक। फिर एक केंद्र शासित प्रदेश है पुदुचेरी, दूसरे नंबर पे है। तीसरे नंबर पे तमिलनाडु मिलेगा, चौथे नंबर पर आंध्र प्रदेश और पांचवें नंबर पर हम 991 के साथ। अगर हम बात करें इस लिंगानुपात का दो क्षेत्र को लेके, रूरल और अर्बन, तो छत्तीसगढ़ का रूरल सेक्स रेशियो है 1001, वहीं अर्बन सेक्स रेशियो है 956। देखें अगर इसमें से कैटेगरी लेके, कहने का मतलब एसटी और एससी, एसटी सेक्स रेशियो है 1020 अनुसूचित जनजाति में लिंगानुपात, और एससी में सेक्स रेशियो है 994। इसमें 0 से 6 वर्ष के बच्चे शामिल नहीं होते भाई, उसके लिए अलग से बताया जाता है कि शिशु लिंगानुपात कितना है। शिशु लिंगानुपात मतलब 0 से 6 वर्ष के बच्चे।
इसका लिंग अनुपात है नाइन सिक्स नाइन, नौ सौ उनहत्तर छत्तीसगढ़ का चाइल्ड सेक्स रेशियो है। अगर देखें ऑप्शन में चौथा नहीं पांचवा बोले हैं, पांचवा ये बी हमारा उत्तर है। प्रश्न पूछा गया है 2011 के जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक साक्षरता दर किस जिले की है? जब हम पढ़ते हैं साक्षरता दर के मामले में तो सबसे टॉप में जो है वो है दुर्ग, लगभग 82 परसेंट यहाँ का है लिटरेसी रेट। दूसरे नंबर पर हम पढ़ते हैं रायपुर, लगभग आपका 80 परसेंट के साथ कुछ पॉइंट लेके आगे है। और तीसरे नंबर पर हम पढ़ते हैं बालोद, 80 परसेंट इसका भी, लेकिन रायपुर से पॉइंट में ये पीछे। वहीं जब हम देखते हैं बॉटम के जिले तो 27वें नंबर पर हम पढ़ते हैं सुकमा, जहां लगभग 34 प्रतिशत ही साक्षरता है। 26वें नंबर पर पढ़ते हैं हम बीजापुर, जहां लगभग 40 परसेंट ही साक्षरता है। अब यहाँ पर सर्वाधिक साक्षरता वाला पूछा जा रहा है तो सर्वाधिक साक्षरता दुर्ग होना चाहिए। ऑप्शन हम देखते हैं रायपुर नहीं भाई दूसरे नंबर पर है, दुर्ग यही हमारा उत्तर होगा, बालोद ये तीसरे नंबर पर दिख रहा है और यहाँ ऑप्शन में भी सी में है, ये नहीं होगा, धमतरी ये बाद में आता है, उत्तर है इसका ऑप्शन बी। आगे हम बात करें सहायक संचालक कृषि वर्ष 2020 में मानव भूगोल से पूछे गए प्रश्नों की। प्रश्न आया हुआ है 2001 से 2011 के मध्य में छत्तीसगढ़ नगरीकरण की मात्रा में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? एक बोला जा रहा है 2001 और एक बोला जा रहा है 2011। जब हम पढ़ते हैं मानव भूगोल वाला चैप्टर, हम तो दोनों आंकड़ा को कंपैरिजन पढ़ते हैं, क्योंकि भारत में जनगणना शुरू हो गई थी 1872 में और पैरेलल रूप से एक साथ जनगणना हुआ था 1881 में। पहली जनगणना 1872 की है, मेयो करवाए थे, रिपन 1881 में पैरेलल हुआ था, पहले सिक्वेंशियल होता था 1872 में। हम छत्तीसगढ़ का इंडिपेंडेंट देखें तो हम उससे पहले मध्य प्रदेश में थे 2000 तक, 1 नवंबर के पहले। 2001 में सेंसस हुआ तब हमारा पृथक सेंसस हुआ, और 2001 और 2011 हमारा दो बार जनगणना हो गया। हम उन दोनों आंकड़ों को कंपैरिजन देखते हैं, तब देखते हैं हम नगरीकरण। तो 2001 में छत्तीसगढ़ में नगरीकरण था बीस दशमलव शून्य नौ प्रतिशत और वर्तमान 11 के आंकड़ों के अनुसार है तेईस दशमलव दो चार प्रतिशत। अब इस प्रश्न में दोनों का डिफरेंस पूछा जा रहा है कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, तो आप क्या करेंगे, तेईस दशमलव दो चार में बीस दशमलव शून्य नौ को घटा देंगे तो आपको मिलेगा क्या, थ्री पॉइंट वन फाइव। यही आपका उत्तर होना चाहिए। देखते हैं 4.15 नहीं, 5.15 नहीं, 3.15 हमारा उत्तर दिख गया ऑप्शन सी में, तो उत्तर है इसका ऑप्शन सी। प्रश्न पूछा गया है वर्ष 2001 से 11 के मध्य छत्तीसगढ़ के किस जिले में जनसंख्या की सबसे कम वृद्धि हुई है? ग्रोथ रेट की बात की जा रही है, 10 की वृद्धि दर जिसको हम बोलते हैं। छत्तीसगढ़ का 10 की वृद्धि दर कितना है? बाईस दशमलव छह एक प्रतिशत। और जब हम जिलों की स्थिति देखते हैं तो सबसे अधिक देखते हैं बलौदाबाजार भाटापारा में सबसे अधिक वृद्धि। दूसरे नंबर पर हम देखते हैं बेमेतरा में। तीसरे नंबर पे हमारा जिला आता है कबीरधाम। ये टॉप के तीन बड़े जिले जहां पर जनसंख्या वृद्धि सबसे अधिक रहा है। वहीं अगर मैं बात करूं बॉटम में, मतलब 27वें नंबर पर, तो हम पढ़ते हैं सुकमा में सबसे कम वृद्धि लगभग 8 प्रतिशत। 26वें नंबर पर हम पढ़ते हैं बीजापुर, लगभग यहां भी 8 प्रतिशत पॉइंट में सुकमा से आगे। और 25वें नंबर पर हम पढ़ते हैं बालोद। तो देख सकते हैं तीन नीचे से ऑप्शन हम देखते हैं कहां कहां है। ऑप्शन ए रायगढ़, नहीं भाई बॉटम में कम पूछा जा रहा है, सबसे कम वृद्धि तो रायगढ़ तो होगा नहीं, तीन देख रहे हैं नीचे से। सरगुजा ये भी नहीं है, बिलासपुर ये भी नहीं है। उत्तर हमारा ऑप्शन डी में है, क्योंकि सुकमा ऑप्शन में नहीं है तो बीजापुर हमारा उत्तर होगा, ऑप्शन डी। अब बात कर रहे हैं हम सहायक संचालक जनसंपर्क 2020 में पूछे गए प्रश्नों की। इसमें प्रश्न पूछा गया है 2001 से 11 के मध्य छत्तीसगढ़ के किस जिले में जनसंख्या में सर्वाधिक वृद्धि हुई? सर्वाधिक वृद्धि वहां पर न्यूनतम वृद्धि पूछा गया है, यहां पर सर्वाधिक वृद्धि पूछा गया, वो तीन जिले बलौदाबाजार, बेमेतरा, कबीरधाम। अब ऑप्शन देख लीजिए तीन में से कौन दिया हुआ है। देखें अगर रायपुर तो नहीं भाई, रायपुर बाद में आएगा इन तीनों के। दुर्ग नहीं, महासमुंद नहीं, ऑप्शन डी में हमारा उत्तर है कबीरधाम। प्रश्न है 2011 जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ के किस जिले में क्रियाशील जनसंख्या का प्रतिशत सबसे कम है? क्रियाशील जनसंख्या का प्रतिशत, क्रियाशील कितने हैं तो वो देख लें, सैतालीस दशमलव छह आठ प्रतिशत छत्तीसगढ़ की जनसंख्या का क्रियाशील जनसंख्या है। अब क्रियाशील का मतलब क्या होता है? जो भौतिक रूप से काम करने के लिए योग्य हो और जिनको काम मिला हो, वो क्रियाशील जनसंख्या है। और ये जो है वो प्रतिशत में दिया हुआ है आर्थिक सर्वेक्षण में आंकड़ा कि क्रियाशील जनसंख्या कहाँ अधिक है कहाँ कम है। अगर हम देखें सबसे अधिक क्रियाशील जनसंख्या वाला जिला तो हम पढ़ते हैं जशपुर सबसे अधिक क्रियाशील है, और 27वें नंबर पर दिया हुआ है दुर्ग, 26वें नंबर पर दिया हुआ है रायपुर। देखें अब यहाँ पर पूछा जा रहा है क्रियाशील जनसंख्या कम कहाँ है तो दुर्ग रायपुर ऑप्शन में होना चाहिए। देखें यहाँ से ऑप्शन कांकेर नहीं भैया, जशपुर के बाद आएगा, नीचे आएगा, चौथे पांचवा छठवां नंबर पर है, मतलब ये नहीं होगा। नारायणपुर एक ऑप्शन में, सरगुजा यहाँ भी क्रियाशील प्रतिशत अधिक है, जशपुर ये तो टॉप में ही है तो होगा नहीं। ये है हमारा उत्तर नारायणपुर, आयोग के द्वारा लिया गया उत्तर नारायणपुर है प्रतिशत में। लेकिन आप जब देखेंगे आर्थिक सर्वेक्षण का आंकड़ा तो आपको सरगुजा दिखेगा, जहां क्रियाशील जनसंख्या कम है, यहाँ इसकी अपेक्षा अधिक है। लेकिन लोक सेवा आयोग ने आंसर लिया, फाइनल आंसर की मैं बात कर रहा हूं वो है नारायणपुर, तो उत्तर आपको नारायणपुर लेना है, ऑप्शन बी। अब हम देख रहे हैं बीमा चिकित्सा अधिकारी वर्ष 2020 में पूछे गए प्रश्नों को। प्रश्न पूछा गया है 2011 की जनगणना के अनुसार अनुसूचित जाति में सर्वाधिक साक्षरता दर छत्तीसगढ़ के किस जिला में? अनुसूचित जाति में साक्षरता की अगर मैं बात करूं तो सत्तर दशमलव सात छह प्रतिशत है साक्षर, मतलब इसकी जो जनसंख्या है बत्तीस दशमलव सात चार लाख लगभग, उसका सत्तर दशमलव सात छह प्रतिशत साक्षर है। और टॉप में जो जिला है साक्षरता के में वो है बालोद। देखें अधिकतम पूछा जा रहा है सर्वाधिक साक्षरता कहाँ है, तो ऑप्शन है बालोद होना चाहिए, मुंगेली नहीं, गरियाबंद नहीं, बालोद हमारा उत्तर ऑप्शन सी होगा, राजनांदगांव नहीं, ये बाद में आता है। प्रश्न है जनगणना 2011 के अनुसार छत्तीसगढ़ में क्रियाशील जनसंख्या का प्रतिशत है। देखिए अभी हम क्रियाशील कितना है सैंतालीस दशमलव छह आठ प्रतिशत, जिसको हम बांट सकते हैं एक मुख्य क्रियाशील जनसंख्या और एक बोल सकते हैं सीमांत क्रियाशील जनसंख्या। मुख्य क्रियाशील जनसंख्या जिसमें हमको मिलता है सड़सठ दशमलव छह छह प्रतिशत और सीमांत में हम देखते हैं बत्तीस दशमलव तीन चार प्रतिशत। यहाँ पर पूछा जा रहा है क्रियाशील जनसंख्या सैंतालीस दशमलव छह आठ होना चाहिए, सैंतालीस कहाँ है देख लीजिए पहले डिजिट को, यहाँ नहीं है, यहाँ है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, तो हमारा उत्तर होगा ऑप्शन बी सैंतालीस दशमलव छह नौ दिया गया, छह आठ आपको मिलता है। अब हम बात करें सहायक प्राध्यापक वर्ष 2019 में पूछे गए प्रश्नों की। प्रश्न पूछा गया है जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है। जब लिंगानुपात हम देखते हैं छत्तीसगढ़ में तो 991 और टॉप में हम देखते हैं तो वो है कोंडागांव 1033 के साथ। फिर वहीं हम बॉटम की ओर आते हैं तो देखते हैं सत्ताईसवें नंबर पर दुर्ग है, काटना है ना, देखते हैं हम सत्ताईसवें नंबर पर रायपुर है, फिर छब्बीसवें नंबर पर दुर्ग है और पच्चीसवें नंबर पर कोरिया है। रायपुर यहाँ का है नौ सौ तिरसठ, दुर्ग का है नौ सौ छियासठ और कोरिया का है नौ सौ अड़सठ। यहाँ पर सबसे कम लिंग अनुपात, इसलिए हम नीचे का तीन लिए हैं। देखते हैं ऑप्शन में रायपुर, दुर्ग, कोरिया में से कौन सा है। सरगुजा नहीं, जसपुर नहीं, कोरिया हमारा उत्तर होना चाहिए, कोरिया ऑप्शन सी, कोरबा नहीं, इसके ठीक ऊपर आएगा कोरबा। देख रहे हैं आगे सहायक अभियंता 2020 में पूछे गए प्रश्नों को। प्रश्न पूछा गया है 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ के किस जिला में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति है। अब देखिए सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति है, जब हम अनुसूचित जनजाति पढ़ते हैं तो एक देखते हैं इनकी संख्या, संख्या कितनी है तो अठहत्तर लाख बाईस हजार नौ सौ दो ऐसा देखते हैं। अब मैं उसको शॉर्ट में बताता हूं तो अठहत्तर दशमलव दो दो लाख। परसेंटेज की हम बात करें तो तीस दशमलव छह दो प्रतिशत है ये छत्तीसगढ़ की कुल जनसंख्या में। अब यहाँ पर संख्या पूछा जा रहा है तो संख्या की मैं बात करूं सत्ताईस जिलों में तो सबसे अधिक संख्या है जशपुर में, फिर बस्तर में, फिर रायगढ़ में। अधिकतम की बात करूं तो अगर परसेंटेज की मैं बात करूं तो तिरासी परसेंट के साथ सुकमा टॉप में है, फिर उसके बाद है आपका दूसरे नंबर पर बीजापुर, फिर उसके बाद नारायणपुर, फिर दंतेवाड़ा, कोंडागांव। ठीक, यहाँ पर संख्या की बात हो रही, संख्या के हिसाब से ऑप्शन होना चाहिए, मतलब जशपुर, बस्तर और उसके बाद दिखना चाहिए आपको रायगढ़। ऑप्शन देखते हैं, दंतेवाड़ा, दुर्ग तो होगा नहीं, मिनिमम में काउंट होता है ये, बिलासपुर भी मिनिमम में काउंट होता है। अब दो ऑप्शन है, एक सरगुजा है, एक दंतेवाड़ा है। अगर देखा जाए इसको 18 जिलों पर, 18 जिलों पर हम बात करें संख्या में भी, तो भी आपका सरगुजा ही आगे है। परसेंट तो नहीं ले सकते क्योंकि यहां पर परसेंट बोला ही नहीं जा रहा है, हमको संख्या ही लेना है। और इसको 27 जिलों में भी देखेंगे तो भी सरगुजा आगे है। आंसर होना चाहिए इसका सरगुजा। लेकिन मैं सहायक अभियंता 2020 की परीक्षा की बात करूं जिसका केवल मॉडल उत्तर जारी किया गया है, किसके द्वारा? लोक सेवा आयोग के द्वारा। और लोक सेवा आयोग ने इसका मॉडल उत्तर लिया है, वो है दंतेवाड़ा। उत्तर लिया गया है ये, लेकिन आप सेंसस की रिपोर्ट को देखेंगे तो उत्तर मिलेगा आपको ये। तो अभी आपको मॉडल उत्तर पर चलना है, तो दंतेवाड़ा इसका मॉडल उत्तर है। प्रश्न पूछा गया है 2011 की जनगणना के अनुसार किस जिले में सबसे कम जनघनत्व है? जब हम ह्यूमन डेंसिटी देखते हैं छत्तीसगढ़ में तो 189 पर स्क्वायर किलोमीटर, मतलब एक वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या। और इसमें हम टॉप के जिले देखते हैं तो पहला हम पढ़ते हैं जांजगीर चांपा, क्योंकि इसका जो रिपोर्ट है 27 जिलों पर नहीं, 18 जिलों पर ही हम पढ़ते हैं। दूसरे नंबर पर है दुर्ग और तीसरे नंबर पर है रायपुर। पढ़ते हैं जांजगीर चांपा 420 एक वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या, दुर्ग पढ़ते हैं तीन सौ बयानबे और रायपुर पढ़ते हैं 328। 18 जिलों की बात मैं कर रहा हूं। जब हम देखते हैं 18 नंबर पर, क्योंकि 18 जिलों की बात हो रही है, 18 और 17 मतलब 18 ही जिले होंगे, 18 और 17 दोनों का 30 पर स्क्वायर किलोमीटर के साथ सेम पोजीशन है, एक साथ, और वो दोनों जिले हैं नारायणपुर बीजापुर, जिसका ह्यूमन डेंसिटी 30 है जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार। ठीक, बात करें अगर इसका उत्तर तो देखिए दंतेवाड़ा नहीं होगा भाई, इसका 64 है, ठीक इसके ऊपर है। सुकमा 18 जिलों में आंकड़ा मिलता है तो सुकमा का गुंजाइश ही नहीं होगा क्योंकि सुकमा तो बाद में बना है, 1 जनवरी 2012 का जिला है, तो ये ऑप्शन कट गया, ये तो कटेगा ही क्योंकि इसके ऊपर है बोल रहा हूँ। नारायणपुर बीजापुर दोनों का 30 है। अब इसका डिसीजन लोक सेवा आयोग के द्वारा लिया जाएगा। लेकिन इसके मॉडल उत्तर की मैं बात करूं तो मॉडल उत्तर में इसका उत्तर लिया गया है वो है बीजापुर। बीजापुर को मॉडल उत्तर लिया गया है लोक सेवा आयोग के द्वारा। ये था आपके छत्तीसगढ़ के मानव भूगोल से पूछे गए प्रश्न। अब मैं बात कर रहा हूं छत्तीसगढ़ के आर्थिक भूगोल से पूछे गए प्रश्नों की। देख रहे हैं पहला सहायक अभियंता 2020 में यहां से कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। दक्षिण दुर्ग जिला, कहने का मतलब बालोद, क्योंकि दुर्ग का पुनर्गठन हुआ 2012 में, तो एक जिला बन गया ऊपर बेमेतरा, उत्तर वाला हिस्सा, और दक्षिण वाला हिस्सा बना बालोद, तो बालोद की बात चल रही है। दक्षिण दुर्ग जिला के दल्ली राजहरा की पहाड़ियों में किस प्रकार का लौह अयस्क पाया जाता है? अगर मैं छत्तीसगढ़ में लौह अयस्क की बात करूं तो हमारे यहाँ एक ही ठो है, हेमेटाइट। हेमेटाइट प्रकार का लौह अयस्क पाया जाता है। इसके प्रकार होते हैं हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सिडेराइट, ये सब है। तो हमारे यहाँ हेमेटाइट मिलता है, चाहे वो दल्ली राजहरा हो, चाहे राव घाट हो, चाहे बैलाडीला हो, चाहे आरी डोंगरी हो, हाहा लद्दी हो, मेटा बोदली हो, बोरिया, कहीं भी, मचुआ बहाल हो, ठीक। तो हेमेटाइट उत्तर होगा, हेमेटाइट प्रकार का लोहा अयस्क मिलता है। ऑप्शन देख लीजिए ए, इसी में उत्तर मिल गया हमको। ये लोहे का और प्रकार है, ये मैग्नेटाइट, सीडेराइट, लिमोनाइट। प्रश्न पूछा गया छत्तीसगढ़ का एकमात्र जूट उद्योग निम्न में से किस जिले में स्थित है? हम जब पढ़ते हैं छत्तीसगढ़ में औद्योगिक विकास, मतलब उद्योग वाला चैप्टर, तब हम पढ़ते हैं स्वतंत्रता के पूर्व दो उद्योग स्थापित हुआ था, एक 1935 में जिसके बारे में प्रश्न पूछा जा रहा है, और एक अठारह सौ बयानबे में। बयानबे में राजनांदगांव में एक कॉटन का मिल खुला था महंत बलराम दास के सहयोग से, जो उस समय रियासत के राजा थे। और 1935 में रायगढ़ में जूट मिल खुला था मोहन जूट मिल के नाम से, ठीक। तो ये कहाँ पूछा जा रहा है जूट को लेकर, तो 1935 होगा और रायगढ़ होगा, तो रायगढ़ इसका उत्तर ऑप्शन ए में ही मेंशन है, कोरिया में नहीं रे भाई, जसपुर में नहीं, रायपुर में नहीं, उत्तर है ऑप्शन ए। देख रहे हैं सहायक संचालक कृषि में पूछे गए प्रश्नों को। प्रश्न पूछा गया है दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना किस योजना के स्थान पर लागू की गई? देखें अगर इसको तो ये ऊर्जा वाले चैप्टर से जुड़ता है। ये योजना लागू की गई है जो हमारे छत्तीसगढ़ में या भारत देश में संचालित था राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना, उसी के बदले उसको लागू किया गया है। तो हमारा उत्तर होना चाहिए राजीव गांधी, ऑप्शन ए। प्रश्न पूछा गया एकल बत्ती कनेक्शन में कितने यूनिट तक विद्युत निशुल्क प्रदान किया जाता है? पहले यह 40 यूनिट था, लोक सेवा आयोग की परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जा चुका है, लेकिन वर्ष 2016 में मुख्यमंत्री एलईडी लैंप योजना, बल्ब योजना चालू किया गया, जिसमें बीपीएल कनेक्शन वालों को तीन एलईडी बल्ब निशुल्क में दिया जा रहा है। ठीक, उसके बाद से है अब सरकार प्रति माह 30 यूनिट बिजली निशुल्क में प्रदान करती है। इसके बाद से, इसके पहले 40 था भाई, अब 30 यूनिट है। ठीक, तो उत्तर हम देखते हैं 20 यूनिट नहीं, हमारा उत्तर होगा ऑप्शन बी 30 यूनिट।
आगे बात कर रहे हैं सहायक भूजलविद, भू रसायनविद, भूभौतिकविद की परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों की। प्रश्न पूछा गया, छत्तीसगढ़ राज्य में पशुधन विकास अभिकरण की स्थापना की गई थी। जो पशुधन विकास अभिकरण की स्थापना की गई थी वो है जून 2001 में। उत्तर होना चाहिए हमारा ऑप्शन ए में देखिए जून 2001 मिल गया, ये हमारा उत्तर है। प्रश्न पूछा गया है छत्तीसगढ़ में मक्का का न्यूनतम समर्थन मूल्य वर्ष 19-20 में क्या रहा? ये 19-20 में पूछा जा रहा है। और मक्का आप जानते हैं मक्का किस प्रकार का फसल है, तो खरीफ फसल है। अब खरीफ फसल है तो इनका न्यूनतम समर्थन मूल्य खरीफ फसलों के साथ जारी होगा। और कौन से वर्ष का पूछा जा रहा है, 19-20 का पूछा जा रहा है। हम अभी लेटेस्ट पढ़ते हैं किसका, 20-21 का, जो धान के साथ न्यूनतम समर्थन मूल्य इसका मक्का का जारी हुआ। 19-20 में इसके समर्थन मूल्य की बात करूं तो वो है 1760, 1760 रुपए प्रति क्विंटल मक्का का समर्थन मूल्य है। वहीं 20-21 की बात करूं तो वो है 1850 रुपए प्रति क्विंटल। अब 19-20 की कहानी है तो 19-20 को ध्यान देना है, 1760 ऑप्शन देखना है, 1815 नहीं भैया धान का है, ये सरकार धान को खरीद रही है उसका है, 1760 हमारा उत्तर है ऑप्शन सी। प्रश्न पूछा गया छत्तीसगढ़ राज्य में सरकार ने कृषकों का कौन सा ऋण माफ किया? छत्तीसगढ़ सरकार गठन होते ही सरकार ने निर्णय लिया और किसानों के अल्पकालिक कृषि ऋण को माफ करने की घोषणा की, जिसको हम पढ़ते हैं कृषि ऋण माफी योजना 2018। और इसमें किसानों का लगभग 8000 करोड़ से अधिक कृषि ऋण माफ किया गया है। देखें अगर तो अल्पकालिक कृषि ऋण को माफ किया गया, ऑप्शन होगा आपका दीर्घकालीन नहीं, मध्यकालीन नहीं, अल्पकालीन हमारा उत्तर है। उपरोक्त सभी नहीं होगा क्योंकि वो दोनों कट गए। आंसर है इसका विकल्प सी। आगे बात कर रहे हैं हम सहायक संचालक जनसंपर्क 2020 में पूछे गए प्रश्नों। प्रश्न पूछा गया है छत्तीसगढ़ सरकार को प्राप्त मंथन अवार्ड का संबंध है। ये जो मंथन अवार्ड है इसका संबंध है सार्वजनिक वितरण प्रणाली के कंप्यूटरीकरण से। इसको 7 अवार्ड मिले थे इस कंप्यूटरीकरण में श्रेष्ठ योगदान के लिए या फिर श्रेष्ठ संचालन के लिए, उसमें से एक था मंथन अवार्ड। ऑप्शन देखें, दुग्ध उत्पादन नहीं भाई, चावल उत्पादन नहीं, सार्वजनिक वितरण प्रणाली के कंप्यूटरीकरण से। तो हमारा उत्तर होगा इसका ऑप्शन सी। मिनी माता परियोजना किस नदी पर निर्मित है? अब ये आ गया कहाँ, सिंचाई वाले चैप्टर से, मतलब ये भी आर्थिक भूगोल में हम पढ़ते हैं कृषि एवं सिंचाई। तो मिनी माता परियोजना जिसको हसदो बांगो परियोजना बोलते हैं, जो बांगो गांव कोरबा हसदो नदी में निर्मित है। जल विद्युत परियोजना है एक, जहां 120 मेगावाट का जनरेशन हो रहा है हाइड्रोइलेक्ट्रिक। ठीक, बात करें तो हसदो नदी महानदी नहीं, हसदो नदी हमारा उत्तर होगा, इंद्रावती नहीं। यहाँ पर ध्यान देना है बोधघाट एक परियोजना अभी जो करंट में चल रहा है, जिससे सुकमा आपके दंतेवाड़ा बीजापुर जिला को सिंचाई सुविधा प्राप्त होगी, ठीक, वो बोधघाट है। छत्तीसगढ़ राज्य में हीरा किस स्थान पर उपलब्ध है? जब हम हीरा पढ़ते हैं तो एक ही जिला पढ़ते हैं, वो है गरियाबंद। और गरियाबंद में हम पढ़ते हैं वर्तमान गरियाबंद का एक तहसील मैनपुर, नेशनल हाईवे नंबर 130 सी मैनपुर है। मैनपुर तहसील के कुछ गांव पायलीखंड, कोदोमाली, बेहराडी, जांगड़ा, कुसुमपुरा टेम्पल क्षेत्र, इन सब जगहों से मिलता है एक खनिज, वो है हीरा। मैनपुर आना चाहिए इसका उत्तर गरियाबंद जिला, लोकेशन तो पायलीखंड, कोदोमाली, बेहराडी, जांगड़ा, टेम्पल क्षेत्र, कुसुमपुरा, ठीक है। देखें ऑप्शन, मैनपुर ऑप्शन ए में ही दिख गया, उत्तर यही होगा। राजिम भी तहसील है लेकिन राजिम में नहीं, बिलासपुर गरियाबंद में आएगा ही नहीं, लोरमी गरियाबंद में आएगा नहीं, लोरमी मुंगेली में आता है। तो दो ऑप्शन ऐसे ही कट जाएंगे, राजिम आता है लेकिन राजिम में नहीं मिलता है भाई। उधर दो तहसील पड़ेगा, एक मैनपुर उसके बाद देवभोग, दोनों जो है खनिज संसाधन से संपन्न है। प्रश्न पूछा गया छत्तीसगढ़ राज्य के किस जिले में धान का सर्वाधिक उत्पादन वर्ष 19-20 में हुआ? किस वर्ष हुआ? 19-20 की कहानी दी हुई है। देखिए जब हम पढ़ते हैं एक आंकड़ा 18-19, एक हम अभी क्वेश्चन दिया उसमें पढ़ रहे हैं 19-20, और एक अभी सरकार खरीद रही है जिसका जनवरी आखिरी तक खरीदी डेट है, ठीक, वो है आपका 2020-21। इसका आंकड़ा हम पढ़ते हैं एग्रीकल्चर स्टैटिस्टिक्स 2019 के अकॉर्डिंग किस जिला में धान का उत्पादन सबसे अधिक हो, तो टॉप में जांजगीर चांपा। अब सरकार न्यूनतम समर्थन मूल्य पर इसको खरीदती है। आप देखेंगे ऑफिशियल वेबसाइट में 19-20 की मैं बात करूं तो सबसे अधिक धान खरीदी जांजगीर चांपा में ही हुआ है, तो इस आधार पर यहाँ पर भी अधिकतम धान का उत्पादन कहाँ होगा? जांजगीर चांपा। और अभी जो आज के डेट में धान खरीदी हुआ है पूरे छत्तीसगढ़ के 28 जिलों में, उसमें सबसे अधिक खरीदी आज भी जांजगीर चांपा में है। इसके अकॉर्डिंग भी ईयर कोई भी पूछे, चाहिए पूछे, चाहिए पूछे, चाहिए पूछे, आंसर एक ही होना चाहिए आपका, जांजगीर चांपा जिला। तो उत्तर आप देखें इस ईयर के अकॉर्डिंग जांजगीर चांपा होना चाहिए, धमतरी नहीं, महासमुंद नहीं, उत्तर है जांजगीर चांपा ऑप्शन सी। प्रश्न है वर्ष 2020-21 के लिए धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य सामान्य ग्रेड के लिए क्या घोषित किया गया है? अब यहां पर 20-21 की कहानी पूछी जा रही है। 20-21 वो भी कौन सा फसल? धान। अब धान को हम दो कैटेगरी में बांटते हैं, छत्तीसगढ़ी में बोले तो एक को मोटा धान बोलते हैं, एक को पतला धान बोलते हैं। जो मोटा धान है उसी को सामान्य ग्रेड का धान के रूप में वर्गीकृत किया गया है और जो पतला धान है उसको ए ग्रेड के रूप में वर्गीकृत किया गया है। यहाँ पर सामान्य ग्रेड का पूछा जा रहा है कौन से ईयर का, तो 20-21 का। जो भारत सरकार ने समर्थन मूल्य जारी किया है वो है आपका सामान्य ग्रेड के लिए अठारह और ए ग्रेड के लिए अठारह सौ अट्ठासी। इस दर से वर्तमान में धान की खरीदी हो रही है न्यूनतम समर्थन मूल्य पर। लेकिन छत्तीसगढ़ सरकार जो अभी धान खरीद रही इस मूल्य में, उसका खरीदी मूल्य पच्चीस सौ रुपए रखा है। मतलब ये खरीदी मूल्य है सरकार का, न्यूनतम समर्थन मूल्य नहीं बोल सकते भाई, खरीदी मूल्य, ठीक। ये न्यूनतम समर्थन मूल्य अठारह सौ अड़सठ, मतलब इसमें जितना रुपए और पुरोना है वो पुरोएंगे राज्य सरकार, और फिर वही राजीव गांधी किसान न्याय योजना चल रहा है, उसी के माध्यम से किसानों के खातों में पैसा को ट्रांसफर कर देंगे। सरकार बोल भी दी है, जैसे चार किस्त में देना है तो बोल रही तीन किस्त तो दे डाली है सरकार, और बोल रही कि इकतीस मार्च के पहले चौथा किस्त भी दिया जाएगा। तो वो कौन सा किस्त है जो पहले खरीद चुकी है, अभी खरीद रही उसका एक भी किस्त नहीं मिला है, इसको भी बोला हम चार किस्त में देंगे, और पहला किस्त चालू होगा मई से, तो मई में अभी जो खरीद रही है अठारह सौ अड़सठ अट्ठासी में उसका पहला किस्त मिलेगा, ठीक, अभी मिला नहीं है। ये समर्थन मूल्य है धान का, सामान्य का अठारह सौ अड़सठ और अठारह सौ अट्ठासी ए ग्रेड का। वहीं देखा जाए तो अठारह सौ पंद्रह, अठारह सौ पैंतीस कब का, अगर एक साल पीछे चल दें, कब, उन्नीस बीस, दो हजार उन्नीस, दो हजार बीस में सामान्य ग्रेड और ए ग्रेड धान का समर्थन मूल्य अठारह सौ पंद्रह, अठारह सौ पैंतीस, ठीक, और उस पर दे चुकी है सरकार अपना राजीव गांधी किसान न्याय योजना के माध्यम से तीन किस्त, वो ही वाला है। अठारह सौ अड़सठ होना चाहिए सामान्य ग्रेड, ये पैंतीस भैया ईयर कौन सा बोल रहा हूं, उन्नीस बीस में न्यूनतम समर्थन मूल्य था, वो भी ए ग्रेड का अठारह सौ पैंतीस, अठारह सौ अड़सठ यही उत्तर होना चाहिए हमारा। पच्चीस सौ खरीदी मूल्य है, न्यूनतम समर्थन मूल्य नहीं बोलेंगे, खरीदी मूल्य है तो ये नहीं होगा, ठीक, और ये ऑप्शन तो है ही नहीं। बात कर रहे हैं बीमा चिकित्सा अधिकारी 2020 में पूछे गए प्रश्नों की। प्रश्न पूछा गया छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीयकृत लघु वनोपज कौन सा नहीं है, मतलब यहाँ पर राष्ट्रीयकृत लघु वनोपज की बात की जा रही है। तीन है अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिकल सर्वे 1920, नंबर एक तेंदुपत्ता, धावड़ा गोंद, कुल्लू गोंद, ठीक, देखते हैं। तेंदुपत्ता है, है बोल रहा हूं यहाँ पर नहीं है पूछ रहा है, धावड़ा गोंद है, कुल्लू गोंद है, साल बीज जो है अराष्ट्रीयकृत लघु वनोपज है छत्तीसगढ़ का, तो उत्तर होगा इसका ऑप्शन डी। प्रश्न पूछा गया छत्तीसगढ़ में किस विद्युत का उत्पादन अधिक किया जाता है। अगर हम छत्तीसगढ़ सरकार या सीएसईबी की एनर्जी प्रोडक्शन कैपेसिटी की मैं बात करूं तो वो है three two two four point seven megawatt, बत्तीस चौबीस दशमलव सात मेगावाट ऊर्जा उत्पादन क्षमता है, जिसमें से three zero eight zero megawatt generate करती है थर्मल एनर्जी के रूप में, one three eight point seven megawatt generate करती है हाइड्रो इलेक्ट्रिक एनर्जी के रूप में, और अदर है सिक्स मेगावाट। ये थर्मल है बोलो तो आप देख सकते हैं अधिक किसका है, तो थर्मल का है। तापी ऑप्शन ए में ही हमारा उत्तर है। सहकारी क्षेत्र में मक्का प्रसंस्करण की स्थापना छत्तीसगढ़ में कहाँ की गई है? दंतेश्वरी मक्का प्रसंस्करण समिति के द्वारा कोकोड़ी जिला कोंडागांव में मक्का प्रसंस्करण इकाई की स्थापना की है। सहकारी क्षेत्र का है, जो कोऑपरेटिव क्षेत्र का है। ठीक, देखें अगर इसमें तो कोंडागांव कोकोड़ी गांव आंसर होना चाहिए। ऑप्शन ए दंतेवाड़ा नहीं, ऑप्शन बी बस्तर नहीं, ऑप्शन सी यही हमारा उत्तर है कोंडागांव, डी कांकेर नहीं। ये था आपके छत्तीसगढ़ के मानव और आर्थिक भूगोल से विगत छह परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न, जिसमें असिस्टेंट इंजीनियर 2020 का मॉडल उत्तर के आधार पर है, बाकी शेष जो पांच प्रश्न हैं वो आपके फाइनल उत्तर के आधार पर है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करिएगा। अगर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।